इंटर्व्यू में वे चुनावी रणनीतियों पर बड़ा परदाफाश किया है। इस दुरान रैपीट फायर इंटर्व्यू में उन्होंने कई सवालों का जवाब देते हुए सियासी हवाओं के रुख पर पूरी काहनी बताई। इस दुरान रैपीट निश्ची तुरूप से नहीं, समिधान बदलने जितना बहुमत हमारे पास 10 साल से है। आप क्या मानती है कि राहूल बाबाएंड कंपनी बोलेगी और देश मान लेगा। कि देश में रादनेती में स्थीवतला नहीं है। 400 सिट जरूर चाहिए कि भारत की सिमाओं को चौक चोबन और सुरक्सित रखना है। 400 सिट इसलिए चाहिए कि देश को दुनिया में तीसरे नंबर का अर्थ तंतर बनाना है। अमिद शा से सुनिये चुनाओ के रुख की पूरी कहाने अमिद शा से समझ ये 400 पार का सारा गड़ रैपिड फाइर सवालों का सबसे सुल्जा और सठीक जबा सियासत की हर तासीर को बारीकी से समझने वाले केंद्री अग्रे मंत्री अमिद शा किसी भी मुझा पर जब बोलते हैं तो उसके पीछे एक गहरी वज़े होती है पांच में चरण के चुनाओं से पहले एनाई को दिये इंटरव्यू में अमित शाह ने 400 पार के नारे और सम्विधान पर उठे सवालों का अपने चिर परिचित अंदाज में जवाब दिया देश की जनता को मालूम है कि मोदी जी के पास 10 साल से सम्विधान बदलने के लिए परियापत बहुमत है हमने कभी यह अपरोत नहीं किया हां हमें 400 सीट जरूर चाहिए क्योंकि देश में रादनीती में स्थीरता लानी है 400 सीट जरूर चाहिए क्योंकि भारत की सिमाओं को चौक चौबंत और सुरक्सित रखना है 400 सीट इसलिए चाहिए कि देश को दुनिया में तीसरे नंबर का अर्थतंत्र बनाना है हमने 400 सीट हमारी नई थी मगर परियाप्त बहुमत था इसका उपियोग हमने समविदान सभाने जो देश को वादे किये थे वो सारे वादे पूरे करने में रापिड फायर सवालों का जवाब देते हुए अमित शा ने शराप नीधी को लेकर बिल्ली के सीएम अर्विंद केजरिवाल को भी घेर लिया इनकी प्ली थी कि मेरी एरेश्टी घेरकानौनी है मेरी एरेश्ट को रद कर दीजिये मत्ला मुझे यहां से बड़ी कर दी फिर प्ली को मौडिफाय किया कि ठीक है चलो भई एरेश्ट को रद करना छोड़ दीजिये मुझे बेल सुप्रीम कॉट ने नहीं माना सुप्रीम कॉट ने सिव इतना कहा कि आपका चुनाओ के प्रचार का जो मांग है इसको आप पूरा करिए हम आपको इंड्रीम बेल देते हैं और एक तारीक को आपको सरंडर करना है वहां तक न सरकार में कोई काम करना है न ओफीस जाना है इस दौरान अमिद शा ने जम्मू कश्मीर से अनुच्छे 370 मज़ने के बाद घाटी के बदले हुए हालाग की कहानी भी बया कि साथी विपक्षी गडबंदन की परिवारवादी पॉलिटिक्स को भी गडभरे में करा कि कि 14 प्रचत वाटिंग से 40 पार कर गया इससे बड़ी कोई सफ़रता 370 की नहीं हो सकती पहले चुनाओ के बहिसकार के नारे लगते थे अज सान्ती पूर्वक कहीं एक डंडा भी नहीं चला एक भी रेगिंग नहीं हुई और धैर ये पूर्वक किसी भी दल का कोई सारी पार्टिया कहती हम 370 वापिस लाएंगे और सारी पार्टिया ब्रश्टाचार में आकंठड़ू भी हुई है इस स्पीच केंद्रिय क्रेमंत्रिय अविच्छा ने आरक्षन के मुद्दे पर भी चवाब दिया हमने इस बात को पूरी तरह से मजबूति के साथ स्पष्ट किया है मैं आज आपकी चैनल के बाद हमसे भी कर रहा हूं जब तक भाजपा का एक भी संसद है इस देश में से SC, ST, OBC के रिजर्वेशन को कोई हाथ नहीं लगा सकता और नरेंद्र मोदी से बड़ा SC, ST, OBC रिजर्वेशन का कोई समर्थक नहीं है अभी तीन चरणों का जुनाव बागी है जाहिर है आरोप प्रत्यारोप की घड़ी के कांटे अब और रफ़तार पकड़ने वाले प्रताप सिंग्वी का बड़ा बयान सामरे आया है पहले हताई 370 अब P.O.K हमारा होगा बीजेपी अखन भारत बनाने की दिशा में आगे बढ़ाएगी कदम इस बार 450 सीथे जीतने के बाद कदम बढ़ाए जाएंगे अब वो दिन दू नहीं जब P.O.K भारत में होगा पिये मोदी के दिशा में भारत और मजबूत होगा तो बड़ा बयान बीजेपी विधायक प्रताप सिंग्वी का सामरे आया है क्या कुछ कहा है सुनिए राने वाले समय में इस चुनाओं में हम 400 सीटें तो पार करेंगी भारती जनता पार्टी 370 सीटों से अधिक लेगी और वो दिन दूर नहीं जब P.O.K भारत का हिस्सा होगा अखंड भारत का सपना अगर कोई साकार कर सकता है तो देश में एक ही वक्ती है नरेंदर वाई मोदी जिनके नेतरित्व में भारती जनता पार्टी की और अटिये की सरकार बनेगी और हमारा अखंड भारत का सपना हमारा यह 370 का राम मंदिर का जो भी सपने पूरे की हैं मोदी जी ने की हैं अखंड भारत का और बारत में फिर से मिले यह सपना हिंदुस्तान की जनता जो बरसों से देख रही है सन 47 के बाद लगातार इस बात को आवाज उठा रही है और जगे जगे बात होती है दिली में 20 माई को बीजेपी की बड़ी बैठक होने वाली है बीजेपी अध्याग जेपी नेड़ा सभी महामंतियों के साथ बैठक करेंगे बैठक में अब तक के लोगसाब चुनाव को लेकर समिक्षा की जाएगी और साथ ही आगे के चर्णों को लेकर रणनीती भी बनाए जाएगी चार सो पार का ये बड़ा नारा जिसको लेकर लगातार बीजेपी धुआधार पेचार कर रही है और इसी सिलसले में जेपी नेड़ा के अध्यक्षता में 20 माई को बीजेपी की बड़ी बैठक है इसमें अब तक हुए चुनाव को लेकर चर्चा की जाएगी और साथ ही ज देश के प्रधान मंत्री बनेंगे और 2039 में भी देश के प्रधान मंत्री बने रहेंगे उन्होंने का कि पीम मोदी ने देश को बहुत आगे पहुचाया है उसे और आगे ले जाने के लिए पीम मोदी ही पीम रहेंगे जिस वेक्त ने अंतर रास्ती जगत में भारत की परतिष्ठा को बढ़ाई हो जिस वेक्ट ने देश के अर्थ व्यूस्था को मजबूत किया हो और एक सरवाधिक तीजी से आगे बढ़ने वाली हमारे देश के अर्थ व्यूस्था है जिसको लेकर इंटरनेशनल फाइनेंसियल फॉर्म से भी अब इस बात का दावा कर रही है कि जो भारत 2014 तक एकॉनमी की साइस के मामले में दुनिया के देशों में 11 अस्थान पर था आज वह जंप लेकर मोरी जी के सासनकाल में 5 अस्थान पर पहुँच गया है 2027 आते आते वह दुनिया के देशों में 3 अस्थान पर होगा तो रक्षर मंत्री राजना सिंग को आप सुन रहे तिरों निकाए कि प्यम मोदी ने डेश का मान बढ़ाया है और प्यदान मंत्री नरेन मोदी नासिव 2024 में प्यदान मंत्री के तौर पर तुने जाएंगे अगले साल 75 के होने के बाद प्यदान मंत्री मोदी निर्यामेंट ले लेंगे, उत्तरा धिकारी अमिशा को बनानेगे तो एक करारा जवाब विपक्ष को देते हुए रक्षा मंत्री राजनास सिंग नज़रा रहे है दरसल एक परसेप्शन क्रियेट करने की कोचिश विपक्ष की तरफ से हो रही है और उसी का जवाब रक्षा मंत्री राजनास सिंग ने दिया है